कुनाल, धीरज और आयुश, कॉलेज एक्जाम्स के बाद अपनी कार से ट्रिप पर निकले थे धीरज ड्राइव कर रहा था, फ्रंट सीट पर कुनाल बैठा था, और बैक सीट पर आयुश बैठा था यार इस बार काई ड्रिक बाउट स्पेशल होने वाला है हाँ भाई, अब अब बड़े हो गई है तुने सब कुछ रख लिया था ना जो मैंने का था मेरे पास जो था हो मैंने रख लिया था, बागी ले ले ही रास्ते से ठीक है तो अभी सामने एक मॉल दिखता है धीरज, गाड़ी रोग, मुझे कुछ लेना है भाई, जल्दी आना कुनाल कार से उतर कर मॉल की तरफ चला जाता है क्या लीना क्या था इसी? अरे पागल है वो, पता नहीं घूमने जा रहा है या ग्रेश्ती बसाने जा रहा है अभे वो देख सामने वो क्या है? यह लग तो कोई खम्मा रहा है खम्मा चलने कब से लगा भाई? उपर देख, लगता है साइरन लगी है हो सकता है कि यहां के लोग कोई फंक्शन कर रहे हो और कोई और रीजन से साइरन ले जा रहे हो हाँ हो तो सकता है तब ही कुराल आकर गाड़ी में बैठता है उसके हाथ में गन होती है बैग ये क्या लाया तू हम कोई सिकार करने जा रहे हैं क्या अरे वो बिल्डिंग काउंटर पर उन्होंने कहा कि सर ये ले लिजिए आपको आगे जुरूत पड़ेगी ये अरिया बहुत खतरनाक है ये गन कौन सी है लेजर या साइरन पिलर से क्या ये क्या होती है वो हालिवुड मुवीज अरे भाई तू मुवीज कम देखा गड़ी है धीरज गाड़ी स्टार्ट कर देता है और वो लोग आगे बढ़ जाते है तब ही साइरन की आवाज आती है लगता है आसपास कोई फेक्टरी है पर ये आवाज थोणी अलग है वाई ना तो एम्बुलेंस जैसी या ना पुलिस जैसी इंडस्ट्री वाली भी अलग होती है ये कौन सी है तब ही धीरत छटके से काड़ी रोग दोता है उन्हें जोर का छटका लगता है वो लोग नजरें उठा कर देखते हैं तो उनके सामने दो लंबी-लंबी टांगें होती है जो पतले फिलर्ज जैसी दिखती है ये क्या मुला है उसी वक्त सामने एक कुट्टा दोड़ते हुए रोड के इस पार से उस पार जाता है वो दोनों टांगें भी उस कुट्टे के पीछे चल देती है उसे देखकर इन लोगों का बुरा हाल हो जाता है और उसके जाते ही चैन की सांस लेते हैं ये क्या था भाई? वापिस, वो मौल वालों की भातों से मुझे डर लग रहा था तुम लोगों को तो आना था, कितना बोल तो रहते भाई, हॉरर डेस्टिनेशन ही चूज करना तो फिर अभी से डरने लगे? अरे यार अरे ट्रेलर इतना डराबना था तो आगे पूरी फिल्म कैसी होगी? मैस उन गाड़ी मोड ले ठीक है, चलो वापिस धीरज गाड़ी मोडने लगता है वो इतना डरा हुआ होता है कि ठंग से गाड़ी भी नहीं चला पाता है तब ही फिर से साइरन की आवाज आने लगती है और उनके गाड़ी के मोडते ही फिर से भही ठांगे नजर आती है उन लोगों को तो लंबे लंबे पैरों की उपर एक शरीर होता है और सिर के नाम पर चार साइरन्स लगे होते हैं पैरों के जैसे ही पतले पतले लंबे हाथ होते हैं उसके वो इनकी कार को हाथ में उठा कर खिलोने की तरह उपर नीचे करने लगता है कार के दर्वाजे खोल देता है अब जैसे ही उपर नीचे करता है ये लोग बीचे जमीन पर गिर जाते है उपर से गिरने के कारण छोट तो लगती है पर चान की फिक्र में उटकर भागने लगते है आयुश के उपर लेजर गन गिरती है तो वो उसे लेकर भागता है भागते भागते गब जंगल में खुश जाते हैं ये उन्हें पटा ही नहीं चलता पर आयुश तूने हमें पसा दिया यार मुझे नहीं पता था यार ये जगह इतनी खतरनाक होगी अगर हम मर गए तो अरे भागो यहां से अगर वो आया तो लेजर गन से हम उसे मार देंगे फिर से वही साइरन की आवाज आने लगती है जंगल के पेडों के बीच फिर वही टांगे इन लोगों को दिखने लगती है ये लोग पत्थरों की आड में छुप जाते हैं मैंने हॉलिवड मूवीज में देखा है ऐसे क्रियेचर्स को साइरन किलर्स कहते है ये बहुत पावरफुल होते है पर मुझे पता है कि इनको कैसे खत्म करते है यार तुझे जो करना है वो कर पर आज हम लोगों की जान बचा ले प्लीज तुम लोग चोप रहे ना अगर वो इदर आए तो सब अलग-अलग भागना हम मैं गोली चला रहा हूँ ठीक है ओके ब्रो इदर साइरन फिलर पूरे चंगल में लोगों को ठोन रहा होता है और अचारक उनके पास आजाता है आयुश पत्थर की आज से लेजर गन शूट करता है साइरन हैड का एक साइरन फट जाता है वो पागल होने लगता है दर्थ से चीखने चिलाने लगता है उसके चीखने से साइरन की आवाज इतनी तेज हो जाती है इन लोगों के कान फटने लगते है इन लोगों को वो पागल की तरह ठूने लगता है जिधर से गोली चिंपनी होती है उधर वो चाता है ये तीनो भागी रहे होते है कि वो अपने बाई हाथ में तीनो को उठा लेता है आयुश लगातार लेजर गंद चलाने लगता है उसके तीनों साइरन्स को टार्गेट करता है उसका निशाना बिलकल सही लगता है साइरन बिलर के साइरन्स ब्लास्ट कर जाते है साथ में ये लोग भी उस ब्लास्ट में ओड़ जाते है घुगरा गाओं में हर साल की तरह इस साल मी इस वक्त बहुत रौनक है क्योंकि कुछी दुनों में क्रिस्मस आने वाला है और फिर नया साल और गाओं में सभी लोग मिलकर दोनों ही मौकों को बहुत खास ठंग से मनाए करते हैं हमेशा की तरह ही क्रिस्मस थे कई दिन पहले यहां दुखारे सच गई है लोग भी अपने घर में क्रिस्मस ट्री को सजाने की तयारिया शुरू कर चुकी है यह क्रिस्मस पहले जैसा नहीं होने वाला और ना ही यह रौनक ज्यादा देर रहने वाली है इस बात से लोग बेखबर है क्रिस्मस आने में वह सब कुछी दिन रह गए है जोजिफ और चीनी बाजार में है और अपने घर के लिए कुछ शॉपिंग करने है जीनी, मुझको लगता है कि सारी शॉपिंग खतम हो गई है और अब तो कुछ और भी नहीं गया है हाँ, कुछ मोड़ा मोड़ा समान रह गया है वो मैं बाद में आकर ले लूँगी अभी ये लिए घर चलते हैं दोनों घर पहुचते हैं इदर अपनी अपनी दुकारे बंद करके सभी दुकान दार भी घर पहुचते हैं रात का वक्त है क्रिस्टल अपने घर पर सोई हुई है और तभी अचानक दर्वाजे बर्तस तक होती है इस वक्त कौन होगा? शायद कोई पडोसी होगा देखती हूँ क्रिस्टल दर्वाजा कोती है दर्वाजा खोलते ही क्रिस्टल डर के मारे कावने लगती है वो चीखना चाती है पर चीख नहीं पाती दर्वाजा अपने आप बंद हो जाता है और अंदर आती है एक भायानक सी चडैल जिसकी आँखे लाल है बाल सखेद है और वो जोर जोर से हस रही है क्रिस्टल गेप दे मुझे कुछ मैं यहां कुछ गेप लेने आई हूँ देना क्या हुआ कुछ नहीं दे बारी ये दू चल मैं खोदे गेप ले दीम ऐसा क्या कर चुड़ा है क्रिस्टल का गला दबाती है छोड़ो मुझे, छोड़ो मैं मरना नहीं चाहती मुझे छोड़ दो ऐसे कैसे छोड़ तो नहीं सकती मैं तुझे मरना तो तुझे पढ़ेगा है पर यहां नहीं पहले तु मिरे साथ चल ऐसा कहकर चुड़ेल अपने हाथ में क्रिस्टल का खला पकड़ती है और वो दोनों आयब हो जाते हैं अगले दिन क्रिस्टल के घर का तरवाजा खुला है घर पर कोई नहीं है आसपास के लोग ये देखकर परिशान है समझ नहीं पा रहे कि क्रिस्टल कहां चली गई क्रिस्टल के पड़ोसी आपस में बात कर रहे हैं अरे ये क्रिस्टल बीटिया कल रात तक तो हमने उसे देखा था ऐसा कहां चली गई और घर का तरवाजा भी खुला है फोन भी यहीं पड़ा है हाँ भाई साब कुछ समझ नहीं आ रहा है मुझे तो लगता है मैं पुलिस में कंप्लेंट कर देनी चाहिए सबकी रजाबंदी से पुलिस में कंप्लेंट करवा दी चाती है दिन बीटता है और रात का वक्त आता है इस बार तिनकर के खर का दर्वासा कोई खटखट आता है ऐसे नहीं खोलूँगा पहले खिड़की से देखता हूँ कि यह है कौन वो खिड़की खोल कर देखता है तो बाहर उसे पड़ोस का विजय खड़ा दिखाई देता है दिनकर दर्वाजा खोल कर देखता है विजय अंदर आता है विजे, तु इस टाइम, क्या बात है? सब ठीक तो है ना? मेरे साथ तो सब ठीक है, पर तेरे साथ अब कितना क्या ठीक रहेगा? यह देख रहा होगा दिनकर पलट कर देखता है, तो उसके होश उड़ जाते हैं, पीछे वज़े नहीं, बल्कि एक चड़ेल खड़ी होती है मैं यहाँ अपना किफ्ट लेने आई हूँ, तू है मेरा किफ्ट, चल मेरे साथ चड़ेल दिनकर का कला पकड़ती है, और एक बार फिर से वो दोनों खायब हो जाते हैं अब तो गाओं में हर रोज का सिलसला हो गया था, कि कोई ना कोई खायब होता जा रहा था पहले क्रिस्टल, फिर तिनकर, फिर जोजिफ, विमला, और इसी तरह गाओं के कही लोग खायब हो चुके हैं और इसलिए कल क्रिस्मस है, लेकिन फिर भी गाओं में हर तरफ सन्नाटा पहल गया है कोई कुछ समझ नहीं पा रहा, कि आखिर इस मुसीबत से कैसे निकला जाए पुलिस की जाच में भी कोई सुबूत हाथ नहीं लगा मुझे तो लगता है ये किसी इंसान का नहीं, बल्कि किसी शेतान का काम है और जब काम शेतान का है, तो इसमें हमारी मदद पुलिस नहीं बल्कि कोई ऐसा ही कर सकता है जो शेतानों से निपटना जानता हो कोई ऐसा जो शेतानों को काबू में कर सकता हो बात तो मुझे भी आपकी सही लगती है लेकिन ऐसा कौन इंसान हो सकता है जो हमारी मदद कर सके वो दोनों बात ही कर रहे होते हैं तो अभी उन्हें वहाँ अपना एक बैग लिए बंटी आते को दिखता है जिनी और सुनीता उसे पूरी बात बताते हैं और कहते हैं कि उन्हें लगता है कि ये किसी चड़ेल, किसी शैतान का काम है तो फिर तो हम सबकी मदद मुम्बत्ती वाले बाबा ही कर सकते हैं जिनने अपनी मुम्बत्ती की रोश्नी में सारी चुलेल, भूत, दिखाई देते हैं और वोने जला कर राक कर देते हैं मैं अभी उन्हें फोन करके यहां आने के लिए रिक्वेस्ट करता हूँ बंटी के बुलाने पर मुम्बत्ती वाले बाबा वहां आ जाते हैं क्रिस्मस से एक रात पहले का वक्त है पूरे गाओं में अंधेरा कर दिया चाता है और वाबा अपनी मुम्बत्ती की रोश्नी में स्चुलेल का देखते हैं चुलेल, जानता हूँ कि तो यहीं कहीं है सामने आ मेरे, सामने आ जल्दी, वाणा तेरी खैर रही बाबा के मंत्रों मुम्बत्ती की ताकिन से चुलेल सामने आ जाती है और जोर जोर से चिलाने लगती है क्यों बुलाया मुझे यहाँ? क्यों बुलाया? क्या चाहता है तू? जानता नहीं? तूने अपनी मौत को बुलाया है मरेगी तक तू? ऐसा क्या कर बाबा अपनी हथेलियों को कुछ मंत्र पढ़कर चुलेल के चारों और खुमाते हैं और चुलेल गेर्द गेर्द मौम्बत्ती का एक खेरा बन जाता है और चुलेल चट पटाने लगती है बाबा ये तुने ठीक नहीं किया ठीक नहीं किया तुने ये कहते हुए चुडेल जल कर मर जाती है और राख बन जाती है उसके राख बनते ही चिल लोगों को अपने साथ लेकर गई थी वो सब वापस आने लगते है सब काउवाले हुश हो जाते है और बंटी को थन्यवाद देते है और अगले दिन खूब धूमधाम से क्रिस्मस मनाते है और अगले है